अस्सलामुअलैकुम, welcome back into another video. आज की इस वीडियो में हम लोग अपना MDCAT vocab का वर्ड नंबर 9 डिस्कस करेंगे, जो कि हमारा ए से स्टार्ट होने वाला, यानी ए अल्फ़ाबेट से स्टार्ट होने वाला लास्ट वर्ड होगा, और वो है एनजाइटीज़। ठीक है, एनजाइटीज़ यानी इज़्तिराबात। तो एनजाइटीज़ जो है वो आमतौर पे यूज़ भी किया जाता है, ठीक है, और इसका उर्दू में मैं आपको मतलब लिख के दिखा देता हूँ, इज़्तिराबात। ठीक है, और पार्ट ऑफ स्पीच के अकॉर्डिंग ये एक नाउन है। ठीक है, ये चीज़ याद रखने वाली है कि ये पार्ट ऑफ स्पीच के अकॉर्डिंग एक नाउन है। ठीक है, और इसके बाद जो है हम इसके सिनोनिम्स और एंटोनिम्स की बात कर रहे हैं करते हैं। मैं इसकी एक्सप्लेनेशन भी आपको यहाँ पर बताऊँगा। ठीक है, सिनोनिम्स, एंटोनिम्स और सेंटेंस भी हम इससे बनाएंगे। ठीक है, तो इसकी एक्सप्लेनेशन ये है कि the state of feeling nervous और worried that something bad is going to happen. ठीक है, आप ये सोचते रहते हैं कि लगता है कुछ बुरा होने जा रहा है और आप उसी में जो है वो टेंशन लेना स्टार्ट कर देते हैं, तो उसे हम एनजाइटी कहते हैं आमतौर पे। ठीक है, इसके सिनोनिम्स के अंदर इंक्लूड है एगिटेशन, अनैक्शियसनेस, एप्रीहेंशन। ठीक है, तो ये कुछ इसके सिनोनिम्स हैं जो कि मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, आ, हम लिख सकते हैं फॉर एग्जांपल, आसान अगर आपको बताऊं तो कंसर्न भी इसका एक सिनोनिम है, इसके अलावा डिस्क्वाइट और एगिटेशन, और इसके अलावा हम लिख सकते हैं नर्वसनेस, स्वेट। ठीक है, वैसे नर्वसनेस थोड़ी सी चेंज होती है लेकिन इसी के मायनों में आता है। अनईज भी कह सकते हो आप। ठीक है, तो ये इसके कुछ सिनोनिम्स हैं। अब अगर हम इसके एंटोनिम्स की बात करें तो इसके एंटोनिम्स में कॉल्म, ईज, पीस काफ़ी ज़्यादा इसके एंटोनिम्स बनते हैं। कॉल्म, ईज, पीस और पेलिसिडिटी, क्वाइट, और इसके अलावा ट्रैंक्विलिटी, कंफर्ट। ठीक है, ये मैंने आपको कुछ इसके एंटोनिम्स यहाँ पे बता दिए हैं। अब अगर सेंटेंस की बात करें तो हम इसका एक सेंटेंस यूज़ कर सकते हैं कि some hospital patients experience high level of anxiety, या फिर हम कह सकते हैं waiting for exam result is a time of great anxiety. Waiting of exam result is a time of great anxiety, is a time of great एनजाइटी, ठीक है। तो ये आपको मैंने एक जो है वो इसका सेंटेंस भी बना के दिखा दिया है, यहाँ पे एनजाइटी ये यूज़ हुआ है, ठीक है। तो और ऑब्वियसली ये सेंटेंस हम पर फिट होता है, स्टूडेंट्स के ऊपर खासकर जब आपका बोर्ड का रिजल्ट नहीं आ रहा होता या उसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम होता है, तो आप जो है वो यही सोच सोच के गुजार देते हो कि पता नहीं क्या होगा, क्या कोई बुरा ना हो जाए एक्सेट्रा। तो ये उसकी एक परफेक्ट एग्जांपल है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और वीडियो समझ आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह ताला हम सबका हामी और नासिर हो, आमीन।